Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे, ठीक-ठाक होंगे और अपना अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। और आप सभी को हरे कृष्णा, राधे राधे। तो आज मैं आपके साथ पूजा सामग्री शेयर कर रही हूँ, तो जो भगवान शंकर जी पे चढ़ाई जाती है। और इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ मंत्र भी शेयर करूँगी और जो भी इस पूजा सामग्री में कुछ चीज़ें जो रह गई होंगी वो भी मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी। तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो ये है कपूर और ये पतंजलि का कपूर ही है। जैसे कि मैं आपको अपनी वीडियो में बताती रहती हूँ कि पूजा सामग्री जो है ज़्यादातर आपको पतंजलि की ही मिलेगी मेरे घर पे। तो ये टैबलेट फॉर्म में आती है और ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी की कपूर है, तो मैं तो यही लेके आती हूँ। और आप इसको जैसे मंदिर लेके जाएंगे तो जलाएंगे किसमें, जैसे कि आप मिट्टी का दिया ले सकते हैं, उसमें रख के भी जला सकते हैं। और ये तो मैंने खैर जोत बनाई है जो कि बाबा भोलेनाथ के आगे हम जगाएंगे। और आप पान के पत्ते पे रख के भी कपूर को जला सकते हैं। और ये है कुमकुम रोली, तो ये माता पार्वती के लगाने के लिए। और जैसे कि और भी मंदिर में देवी देवता होते हैं तो उनको भी लगाना हो तो ये भी आप ले सकते हैं। तो ये एक छोटा सा बॉक्स है जो कि मल्टीपर्पज़ यूज़ में आता है और इसमें मैंने लौंग रखे हुए हैं और एक में रखी है इलायची जो कि हरी इलायची है और सुपारी भी इसमें रखी हुई है। और ये है चंदन पाउडर, तो ये मैं पंसारी की दुकान से लेके आई थी कल, जो कि मुझे मिल गया था। और एक में मैंने रखा है सिंदूर जो कि माता पार्वती जी को हम लगाएंगे। तो ये जो सिंदूर है ये मैं हरिद्वार से ही लेके आई थी जब गई थी मैं हरिद्वार। तो ये बॉक्स काफ़ी सही है और हैंडी भी है, जो कि इसमें चीज़ें मिक्स भी नहीं होती, जो छोटी-छोटी सामग्री होती है वो इसी में आ जाती है। तो एक इससे छोटा बॉक्स भी पड़ा हुआ है मेरे पास, तो ये फ़िलहाल मैंने एक ही लिया है। और ये मैंने ले लिया है जनेऊ, जो कि येलो कलर का मुझे मिला नहीं था तो इसमें मैंने येलो कलर लगा लिया है। और ये है सफ़ेद कलर का जनेऊ भगवान शंकर के लिए। और ये जो कलावा या मोली जिसे कहते हैं ये माता पार्वती के लिए। और ये है देसी घी की जोत, और ये है पंचामृत, और ये है धूप बत्ती। और पंचामृत कैसे बनाया जाता है इस पे भी मैंने शॉर्ट वीडियो डाली हुई है अपने चैनल पे, तो आप वो भी जाके चेक कर सकते हैं मेरे चैनल पे। और ये है इत्र, तो ये इत्र चंदन का है और आप गुलाब का भी ले सकते हैं। और ये है गुड़, तो आप मीठे में गुड़ भी ले सकते हैं या कोई भी सफ़ेद मिठाई जैसे बर्फ़ी या नारियल की बर्फ़ी जो भी हो, सफ़ेद मिठाई भगवान भोले शंकर पे चढ़ाई जाती है वो भी ले सकते हो। और ये मौसमी फल ले सकते हो, तो मैंने यहाँ पर जामुन लिए हैं और आप जैसे केले ले सकते हो, आम ले सकते हो, जैसे कि अब आम का सीज़न है तो वो भी आप ले सकते हो। और मैंने ली है माचिस, और ये है अक्षत।
तो ये जो अक्षत हैं, ये जो चावल हैं, ये साबुत लेने हैं आपको, तो टूटे हुए नहीं लेने, क्योंकि पूजा जो सामग्री, जो पूजा में चावल लगते हैं वो टूटे हुए नहीं लगते। और जोत तो मैंने आपको बता ही दी है जो कि देसी घी की है और देसी घी की जोत ही जगती है भगवान शंकर के। और ये है गंगा जल डाल के मैंने जो है इसमें ताज़ा जल डाल लिया है, तो ये भी भगवान शंकर के चढ़ेगा। और मैंने ये ले लिए हैं थोड़े से फूल जो कि वाइट कलर के हैं, तो हमारे जो शंकर जी हैं, भोलेनाथ जी हैं, उनको वाइट कलर के फूल बहुत प्रिय हैं, तो मैंने वाइट कलर के फूल लिए हैं। और ये लाल फूल ले लिए हैं थोड़े से माता पार्वती जी के लिए। तो फूल आप कनेर के भी ले सकते हो और भगवान शंकर पर कनेर के फूल भी चढ़ाए जाते हैं, जो कि वो भी उनको बहुत प्रिय हैं। और आपको वाइट कलर के फूल मिल जाते हैं तो सही अच्छी बात है, अगर नहीं मिलते तो आप गेंदे के फूल भी मंगा सकते हो मार्केट से। और ये जो सबसे ज़रूरी चीज़ है बेल पत्र और भांग, और ये है आग के फूल और आग के पत्ते भी हैं, तो आप ये भी ज़रूर भगवान शंकर पर चढ़ाएं। और ये है दूर्वा घास जो कि सर्वप्रथम गणपति जी के चढ़ेगी, तो ये हम देंगे गणपति जी को। और आपको बेल का फल मिल जाता है तो वो भी आप इसमें रखें ज़रूर, और धतूरा मिल जाए तो वो भी ज़रूर आप रख सकते हैं। तो मुझे ये दोनों चीज़ें ही नहीं मिली। और इस बारी जो मैं धूप बत्ती लेके आई हूँ वो लोबान की लेके आई हूँ और इसकी खुशबू भी काफ़ी अच्छी है। और लोबान की धूप जलाने से देवी देवता भी बहुत प्रसन्न होते हैं, तो मैं इस बारी लोबान की धूप लेके आई हूँ, तो यही मैं जलाऊँगी। और इसकी खुशबू भी काफ़ी अच्छी है। और तो फ़िलहाल तो अभी मैं यही लेके आई हूँ। और चंदन की धूप थोड़ी सी पड़ी हुई है मेरे पास, जब नेक्स्ट टाइम जाना होगा तो मैं चंदन की धूप और गुलाब की धूप भी ज़रूर लेके आऊँगी। उसकी जो वो वाली धूप जो है उनकी खुशबू भी काफ़ी अच्छी है। और ये है शिव उपासना, तो सावन के महीने में आप शिव उपासना भी पढ़ सकते हैं। तो इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे मंत्र भी दिए हुए हैं भगवान के, और जैसे कि रुद्राष्टकम भी लिखा हुआ है इसमें, रुद्राष्टकम भी आप पढ़ सकते हैं। शिव तांडव स्तोत्र है वो भी आप पढ़ सकते हैं। कोई और भी काफ़ी मंत्र इसमें लिखे हुए हैं, तो अगर आप मंत्र पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हो, नहीं तो इसमें आरती भी लिखी हुई है तो आप आरती भी कर सकते हो भगवान शंकर की, तो ये भी आप पढ़ सकते हो। और ये है शिव चालीसा, जैसे कि मैं रोज़ सुबह पढ़ती हूँ, हर वीडियो में मैं आपको बता ही देती हूँ ज़्यादातर वीडियो में। तो ये शिव चालीसा मैं पढ़ती हूँ सावन के दिनों में, तो इसमें शिव चालीसा है। और ये देखिए एक भगवान शंकर की फ़ोटो भी है जो कि अमरनाथ की है, तो ये इसी में ही पड़ी रहती है। और इसमें शिव स्तुति है, तो शिव स्तुति भी मैं पढ़ती हूँ और श्री शिवाष्टकम है तो वो भी मैं पढ़ लेती हूँ। और रुद्राष्टकम जो है वो तो मुझे वैसे ही याद है, तो मैं वैसे ही पढ़ लेती हूँ बिना बुक के। तो ये जो है मैं पढ़ लेती हूँ शिवाष्टकम।
तो आप इसे भी पढ़ सकते हो। और इसको पढ़ने में कुछ ख़ास समय भी नहीं लगता, बस पाँच से सात मिनट ही लगते हैं मुश्किल से। तो ये पढ़ लिया जाता है रोज़। तो मैं कल पंसारी की दुकान पे गई थी तो उधर से मुझे और सामग्री तो मिल गई थी, पर भस्म उनके पास ख़त्म हो रखी थी तो वो नहीं मिली। एक तो इसमें भस्म नहीं है और पान का पत्ता भी नहीं है और धतूरा भी नहीं मिला मुझे, बेल का फल भी नहीं मिला। तो बस इन चीज़ की कमी है और बाकी वैसे कहते हैं शमी के पत्ते भी चढ़ते हैं भगवान शंकर पर, या पितृ दोष जिसको तो उसके लिए काले तिल भी चढ़ाए जाते हैं, या सरसों का तेल भी भगवान शंकर पे चढ़ते हैं, कहते हैं जो शत्रुओं से छुटकारा पाने के लिए सरसों का तेल भी चढ़ाया जाता है। और चंपा के फूल नहीं चढ़ते भगवान शंकर को, हल्दी नहीं चढ़ती, कुमकुम नहीं चढ़ती, क्योंकि कुम, जो कुमकुम होती है वो भी हल्दी से ही बनती है। और तेल की जोत नहीं जगाई जाती भगवान शंकर के, देसी घी की जोत ही जगती है। और आप चाहे तो इस सामग्री में शहद भी रख सकते हैं। वैसे तो मैंने जो पंचामृत बनाया उसमें शहद डाला ही हुआ है, तो ये आप शहद भी रख सकते हैं अलग से अगर आप रखना चाहते हैं तो। और अगर आप चिंता से मुक्ति पाना चाहते हैं तो आप द्वादश ज्योतिर्लिंग नमस्कार स्तोत्र भी बोल सकते हैं, जो कि इस प्रकार है। ओम श्री विश्वेश्वराय नमः, ओम केदारेश्वराय नमः, ओम श्री मल्लिकार्जुन ईश्वराय नमः, ओम श्री भीमशंकराय नमः, ओम श्री अमरनाथाय नमः, ओम श्री महाकालेश्वराय नमः, ओम श्री सोमनाथाय नमः, ओम श्री वैद्यनाथाय नमः, ओम श्री नागनाथाय नमः, ओम श्री घुष्मेशनाथाय नमः, ओम श्री त्र्यंबकाय नमः, ओम श्री रामेश्वराय नमः। तो आप ये द्वादश ज्योतिर्लिंग भी बोल सकते हो। और आप महामृत्युंजय मंत्र का भी जाप कर सकते हो, जो कि मार्कंडेय जी ने बोला था भगवान शंकर के आगे, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमे बंधनान मृत्यु मोक्ष्य मामृतात्। तो ये इस प्रकार का मंत्र है, तो आप ये भी भगवान शंकर के आगे बोल सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए मेरे चैनल को। Thank you for watching. Hare Krishna.